हेलो गाईस आज हम चिले निन अनदर वल्ड एनिमे के एपिसोड 9 को एक्स्प्लेन करने वाले हैं अगर आपने पिछले एपिसोड अभी तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है पहले वो देख लेना इस एपिसोड की स्टार्टिंग में फलियो और सब घर पे खाना खा रहे थे और खाना फैंडरीट ने बनाया था बाली रोसा उसकी तारीफ करती है कि वो पहले से अच्छा खाना बनाने लगी है फैंडरीज कहती है ये सब मिलैनो की वज़े से हुआ है फैंडरीज कहती है तुम अभी भी कुकिंग क्लासस ले रही हो फैंडरीज कहती है मिलैनो इस टाउन में आई थी तो मैं उससे मिलने गई थी और हम उस टाइम का फ्लेश ट्रैक देखते हैं फैंडिस उसे ठैंक्स कहने गई थी और उसने उसे बताया था कि उसने फ्लियो के दिल को जीत लिया है और इसी खुशी में मिलैनो ने उसे फैमिली डिश बनाना सिखाया था अब सीन प्रेजेंट में आता है फैंडिस कहती है उन्होंने मुझे बच्चे को कौन सा खाना पसं किया गया था वो फैंडिस कहती है तुम्हारे किंडम ने अभी तक फैंडिस के साथ बुरा बरताफ किया है मैं तुम दोनों को खेले चोड़ कर नहीं जाऊंगी फैंडिस के हाथ पे हाथ रखकर कहता है मेरी वाइफ यहीं रहेगी अगर आपको इससे कोई प्रॉब्लम है तो आप यहां से जा सकती हो फैंडिस खोश हो जाती है प्रिंसिस उसकी बात मान जाती है और बाले रोसा और बाखी सब रूम से बाहर चले जाते हैं और फिर प्रिंसिस नीचे बैठकर पूरे किंडम के तरफ से उसके साथ हुए बुरे बरताफ के लिए उससे माफी मांग दिखाती है, जिसमें उनके सैनिकों की पोजीशन शो हो रही थी, वो बताती है हमारे प्योरिफिकेशन मैजिक का सर खतम होने वाला है, और जब ऐसा होगा तो डार कार्ड में फिर दुबारा हमला करेगी हमारे जादुगर अभी भी ठेक नहीं हुए है, और इसलिए हमने अपने सैनिकों को फैला दिया है, और राजा ने भी प्योरिफिकेशन मैजिक यूज़ किया था, जिसकी वज़े से वो अभी तक बिमार है, मुझे पता है अपने हीरो बनने के लिए मना कर दिया था, पर मैं आपसे अज़र हीरो नहीं, बल्कि हमारी कंट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए हैल्प मांग रही हूँ, सैंडरीस कहती है तुम बस मेरे हस्बेंट को यूज़ करना चाहती हो प्रिंसिस कहती है, जब किंग ठीक होंगे तो वो डार्क वन से रिलेशन रखने के जुर्म में तुम्हारे पीछे सैनिको को जरूर भेजेंगे पर क्योंकि मैं अभी प्रिंसिस हूँ, तो मैं इसमें तुमारी हल्प कर सकती हूँ, मैं उन्हें गलत कैंडिडेट को अर्मी परिंसिस से कहते है, तुम अभी पी मुझे फॉलो करना चाहती हूँ, सूधिया काती है, यही बात में तुम्हारे लिए बी कह सकती हूँ अगर मैं तुम्हारे साथ नहीं होती तो तुम्हारे लिए भागना बहुत आसान होता पर तुमने मुझे जिल से आजात किया तो मुझे बहुत कूल लग रहे थे तब ही एक स्पाइडर आकर दोनों को अपने जाले में कैद कर लेती है और वो इस्पाइडर फुफुन की थी जो योई ग्रेड के लिए काम करती थी अब रात में फैंडिस फलियो से कहती है तुम प्रिंसेस के ओफर के बारे में सोच रहे हो ना फैट नहीं करना चाहता पर मैं टाउन को खत्रे में भी नहीं देख सकता मैं सोच रहा हूं मुझे क्या करना चाहिये अगर हमारे के लिए तुम्हारे साथ होंगी अब अगले दिन टाउन में बेल बजाकर सबको सचेद कर दिया जाता है कि डारकार में आ रही है सभी लोग टाउन को खाली कर दे सभी लोग टाउन से भाग रहे थे पर एक छोटी बच्ची फॉरेस्ट में थी डीमन उसे मारने वाले थे लूपाइन इंसानों का साथ क्यों दे रही है अगर तुम यहां से चले जाओगे तो हम तुम्हें चोट नहीं पहुंचाएंगे पर अगर तुमने यहां के लोगों को नुक्सान पहुंचाया तो मैं तुम पे रहम नहीं करूंगा देवन कहता अच्छा मजाक कर लेते हो फ्लियो कहता है मैं सीरियस हूँ फैंडिस कहती है तुम तो यह बैरियर भी नहीं तोड़ सकते तब ही वहां साइलॉपस आता है फैंडिस कहती है यह डार्क आर्मी की सबसे पावरफुल ट्राइब से है और यूई ग्रेड का सर्वेंट है साइलॉपस इंफीरियर 4 का मजा खुडातावा कहता है कि वह कितने कम जोडते जो प्यूरिफिकेशन से ही मारे गए वह कहता है मेरी लड़ाई तुमसे नहीं है फैंडिस फ्लियो से कहती है इसे मुझ पर छोड़ दो मेरा भाई फ्रेंगायल मारा गया था पर मैं अपने ट्राइब की बेच जती होने नहीं फैंडिस उसे कई जगए पर काट लेती है सैल ओफ कहते है तो मुझे काट कर मुझे नहीं हरा सकती फैंडिस कहते है मुझे ध्यान रखना है कि तुम मर ना जाओ अगर मुझे मारना होता तो मैं कब की जीट चुकी होती पर ऐसे जीतने में थोड़ा टाइम तो लगेगा ही वो मैजिक से उपर जाती है और खुद से उसे टेलिपोर्ट कर लेती है अब सैल ओफ उपर से गिर रहा था वो अपना हतियार फैक कर फैंडिस पे मारता है पर फैंडिस फिर दुबारा उसके साथ टेलिपोर्ट हो जाती है और सैल ओप का हतियार उस पे ही लग जाता है और forest में टेलिपोर्ट कर सकता हूँ पर फिर तुम सब दुबारा आ जाओगे तो मैं चाहता हूँ तुम खुदी चले जाओ साइलॉप्स कहता है आखिर तुम हो कौन फ्लियो कहता है मेरा बस इस डीमन के साथ special relationship है अभी मैं प्यार से तुम सब को जाने को कह रहा हूँ अगर तुम नहीं माने तो मेरे पास दूसरा रास्ता भी है सारे डीमन उससे डर के भाग जाते हैं फैंडरिस कहती है जब उन्हें दुबारा ओडर दिया जाएगा तो फिर आएंगे हमें उन्हें इतनी बुरी हालत में भेजना चाहिए था कि वह आने से पहले सौ बार सोचे फ्लियो कहता है इससे काम आसान हो जाता प मत करो और मैं यहां प्रिंसेस की रिक्वेस्ट से आया था तो उन्हें ठैंक्स कहो दूसरे तरफ प्रिंसेस को रिपोर्ट दी जाती है कि किसी ने टाउन को बचा लिया है पर उसने अपना फेस छुपाया हुआ था और उसने कहा वो प्रिंसेस की रिक्वेस्ट से आया है प्रिंसस कहती है वो जरूर फ्लियो होगा, वो खुश दे कि फ्लियो ने उसकी रिक्वेस्ट मान ली, और वो इसके बदले उसे कुछ देने का सूचती है, सीन वापस फ्लियो पे आता है, उसने एक और टाउन से डीमन्स को भगा दिया था, और डार्क वन उसके पीछे वाली पहाड़ी पे था, वो कहता है उस यूई ग्रेड ने मेरे ओर्डर के बिना ही ओर्डर दे दिया, तब ही वो पहले वाली डीमन आती है, और डार्क वन को बताती है, उली मिनास ने अर्जेंट मैसेज भेजा है, यूई ग्रेड ने आपके सिंगासन पे कबजा कर लिया है, स इससे यूई ग्रेड को इतनी पावर मिलेगी, कि वो डार्क वन को हरा कर, खुद डार्क वन बन जाएगा, और डार्क वन वही जा रहा था, और यहीं पर ये एपिसोड एंट होता है, तो वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल जल्दी में लेंगे एगले एपिसोड में, जब तक के लिए बाई बाई